So hello guys and once again welcome back to our YouTube channel the Edutarian. और आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि UP Board के लिए scrutiny का फॉर्म कैसे भरा जाता है, क्योंकि उस फॉर्म में होते हैं ऐसे ऐसे शब्द जिसको समझ के कुछ समझ में ही नहीं आता है। तो पूरा फॉर्म देखेंगे कैसे भरेंगे, कैसे भरते हैं, और एकदम लास्ट स्टेप तक जाएंगे स्टेप बाय स्टेप। और अगर आपको समझ में आए तो आपको पता है क्या करना है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले क्या करना है, मोबाइल या लैपटॉप कहीं भी खोलना है और वहाँ पे खोल लेना है यूपीएमएसपी की वेबसाइट। ऐसे सर्च मारेंगे, उसके बाद आएगा और गूगल, और गूगल में यहाँ से जाएंगे और अगर आपका नेट तेज़ है तुरंत खुल जाएगा। उसके बाद आ जाएगा आपके सामने हाई स्कूल इंटरमीडिएट परीक्षा 2020 की उत्तर पुस्तिकाओं की scrutiny के लिए ऑनलाइन आवेदन करें। तो हम लोग करेंगे आवेदन और देखेंगे कैसे करते हैं आवेदन। उसके बाद नेट सस्ता होगा तो फिर यही होगा, गोल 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 गोल। तो और जैसे ही आपका ये पेज खुल जाएगा सस्ता नेट होने के कारण देर से, तो उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कई सारे ऑप्शंस आ चुके हैं। हाई स्कूल के लिए आवेदन करें, इंटरमीडिएट के लिए आवेदन करें, पुनः आवेदन डाउनलोड करें, ट्रेजरी, ट्रेजरी challan form डाउनलोड करें। तो सबसे पहले हम लोग क्या डाउनलोड करेंगे, ट्रेजरी challan form डाउनलोड करेंगे। पहले फॉर्म नहीं भरेंगे, पहले challan form भरेंगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म आएगा, इसको आप डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करने के बाद कहते हैं कि बैंकों में मिल जाता है, लेकिन हमें तो नहीं मिला। तो आप इसे डाउनलोड करके प्रिंट करवा लेंगे। उसके बाद इसको कैसे भरना है वो बताते हैं। जैसे ही आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेंगे, पहला आएगा उपकोषागार बैंक का नाम व शाखा, यानी कि आप किस बैंक में जाके अपना पाँच सौ रुपये या फिर हज़ार रुपये, यानी एक सब्जेक्ट का पाँच सौ रुपये लगता है scrutiny का। अगर एक सब्जेक्ट का भरना है तो पाँच सौ रुपये, दो सब्जेक्ट का एक हज़ार रुपये, तीन सब्जेक्ट का पंद्रह सौ, उससे ज़्यादा का क्या ही भरेंगे। तो जिस बैंक में आप जाके वो पैसा जमा करने वाले, यानी कि ये फॉर्म आप वैसे तो किसी भी बैंकों में जाकर जमा कर सकते हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि वो बैंक वाला आपको किसी और बैंक में भेज दे, क्योंकि कोई भी सरदर्द लेना नहीं चाहता। जैसे कि हम लोग पहले गए थे एसबीआई, वो कहीं और भेजा, फिर कहीं और भेजा, तो फाइनली हम लोग आ गए इलाहाबाद बैंक में। तो अगर आपके घर के आसपास इलाहाबाद बैंक है तो आप फ़ायदे में, वहाँ पे जाएंगे तुरंत हो जाएगा। तो फिर मान लीजिए आप जाते हैं इलाहाबाद बैंक में जमा करने, एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, आप कहीं भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप बैंक का नाम इलाहाबाद बैंक, जहाँ हम पैसा जमा करने जा रहे हैं और scrutiny के लिए challan form जमा करने जा रहे हैं, और शाखा जहाँ भी वो बैंक हो उसकी शाखा जो भी हो, bank IFSC code, bank IFSC code ये तो हमें कैसे पता होगा, लेकिन एग्जाम्पल लेके देखते हैं, देखते हैं कैसे होगा। तो कुछ ऐसा रहेगा। एक तो ऐसा फॉर्म है। सबसे पहले क्या करेंगे, उपकोषागार या बैंक का नाम मान लेते इलाहाबाद बैंक में भरें, सिविल लाइन शाखा इलाहाबाद की बैंक है, उसका I F S C code लिख देंगे। उसके बाद अगला काम क्या है, जिस व्यक्ति या संस्था के नाम की धनराशि जमा की जा रही है, तो यहाँ पे उसका नाम व पता आपको लिखना है। तो जिस व्यक्ति यानी आप अपने नाम से जमा करें तो अपना नाम लिखेंगे, या फिर ज़्यादा अच्छा होगा आप अपने स्कूल का नाम लिख दें। तो जिस भी स्कूल के हों उस स्कूल का नाम लिख दीजिए, फलाना ढिमाका निकेतन इंटर कॉलेज स्कूल का नाम लिख दिए। और एक और काम क्या कर सकते हैं, उसके पहले डिस्ट्रिक्ट कोड और अपने स्कूल का कोड लिख दीजिए। डिस्ट्रिक्ट कोड दो डिजिट का आपके एडमिट कार्ड पे लिखा होगा और स्कूल कोड भी आपके एडमिट कार्ड पे चार डिजिट का लिखा होगा। तो पहले डिस्ट्रिक्ट कोड कॉमा लगा के स्कूल कोड लिख दीजिएगा। उसके बाद स्कूल का नाम और स्कूल का एड्रेस लिख देंगे जहाँ भी है, सिविल लाइंस प्रयागराज। उसके बाद पंजीकरण पक्ष का नाम व वाद संख्या कोई ज़रूरी नहीं है। और यहाँ पे जैसे जिस व्यक्ति या संस्था के नाम में यहाँ पर अपना नाम भी लिख दीजिएगा और नाम लिखने के बाद रोल नंबर भी वहाँ मेंशन कर दीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर उन लोगों को ढूंढ, आपका कॉपी ढूँढने में आसानी हो जाए। तो यहाँ ऐसे भरेंगे। उसके बाद अगला आएगा जमा की जा रही धनराशि का पूर्ण विवरण, कितना रुपया और कितना रुपये आप जमा कर रहे हैं। दो सब्जेक्ट के लिए एक हज़ार रुपये, एक सब्जेक्ट के लिए पाँच सौ रुपये, जितना भी आपको मन कर रहा हो उतना यहाँ पे लिख दीजिए। उसके बाद अगला काम क्या है कि जमा की जा रही धनराशि का पूर्ण विवरण एक हज़ार रुपये। धनराशि किस हेतु जमा की जा रही है, किस लिए जमा कर रहे हैं। मान लीजिए आप इंटरमीडिएट के scrutiny भर रहे हैं तो क्या लिखेंगे, इंटरमीडिएट संनिरीक्षा शुल्क, scrutiny वाले का हिंदी ही है। किस विभाग के पक्ष में जमा कर रहे हैं, किसके लिए जमा कर रहे हैं आप, माध्यमिक शिक्षा परिषद के लिए जमा कर रहे हैं तो वो लिखेंगे। उसके बाद उसके बाद अगला देखेंगे चालान की सकल राशि अब कितना रुपए जमा कर रहे हैं, एक हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं तो एक हज़ार। उसके बाद चालान की निबल राशि यानी कि अप्रोक्सीमेट करने के बाद वो कितना हो जा रहा है, तो एक हज़ार का अप्रोक्सीमेट करेंगे तो भी एक हज़ार ही होगा, तो फिर से एक हज़ार। उसके बाद लेख शीर्ष का पूर्ण विवरण, लेख शीर्ष का की मुहर, लेखा शीर्षक का तेरह डिजिट कोड, तो ये सब आपके फॉर्म में पहले ही लिखा है। और यहाँ पे आपको ये चार ऑप्शन है, इसमें से माध्यमिक शिक्षा परिषद वैसे कोई है नहीं, ऊपर लिख दिए हैं आप, वही बहुत है। उसके बाद यहाँ पे जो आपको मोहर दिख रही है, ये वाली मोहर, ये लगी लगाई नहीं मिलती है। ये आप जाएंगे बोर्ड ऑफिस, वहाँ पे लगेगी। अगर आपके एरिया में बोर्ड ऑफिस नहीं है तो आप पहले डायरेक्ट बैंक जाइए फॉर्म भरने के बाद, वो जैसा बोलता है वैसा करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो बोला जाइए बोर्ड ऑफिस से ठप्पा लगवा के आइए, तो गए वहाँ से ठप्पा लगवा के आए, उसके बाद जमा किया। उसके बाद ये आपको इतना बड़ा सा कॉलम दिख रहा है, इसमें आपको किस पे लिखना है, ये आठवें नंबर पे जो है इंटरमीडिएट परीक्षा संनिरीक्षा शुल्क, ये चीज़ आप कर रहे हैं तो यहीं पे एक हज़ार रुपये लिख देंगे और बस, क्योंकि एक हज़ार रुपये का आप जमा करने जा रहे हैं। उसके बाद नीचे धनराशि शब्दों में एक हज़ार रुपये, फिर यहाँ पे मुहर उहर तो अब वो उसको लगाना रहता है। फिर यहाँ पे आप लिखा जमाकर्ता का नाम व हस्ताक्षर, यहाँ पे ऊपर अपना नाम लिख देंगे जहाँ पे रंगा हुआ है, बगल में सिग्नेचर मार दीजिएगा, नीचे रोल नंबर, यहाँ पे फिर से डिस्ट्रिक्ट कोड और स्कूल कोड लिखा रहता है आपके किस पे, एडमिट कार्ड पे या फिर रिजल्ट पे भी। उसके बाद जैसे ही आप इसको बैंक में जमा करेंगे तो वो ये अपना ठप्पा मारेगा और आपको ये कोई नंबर देगा, तीन डिजिट चार डिजिट जो इसका मन करे, तो यही आपका चालान नंबर हो जाएगा। उसके बाद ये आपका हुआ एक स्टेप पूरा। इसके बाद ये चालान नंबर को आपको नोट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है उसके बाद देखते हैं। उसके बाद जैसा कि ये पेज था, यहाँ पे इंटरमीडिएट के लिए आवेदन करना है, यहाँ पे जाएंगे इंटरमीडिएट के लिए आवेदन करें और उसके बाद यहाँ पे आप अपना रोल नंबर डालेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे अपना रोल नंबर डालेंगे, जो भी आपका रोल नंबर है ऐसे डाल देंगे। उसके बाद सेंटर कोड, जो भी आपके एडमिट कार्ड पे सेंटर कोड भी लिखा रहता है, उसके बाद यहाँ से गेट डाटा करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका रिजल्ट कुछ खुल जाएगा और फिर इस रिजल्ट में आपको जिस जिस सब्जेक्ट के लिए लिखना है उस उस पर टिक मार दीजिए, जिस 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 सब्जेक्ट के लिए scrutiny भरना है। जैसे ही टिक मार देंगे तो यहाँ पे आपका अपने आप ये भर जाएगा कितना रुपये हुआ। उसके बाद जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपने बैंक में कितना रुपये जमा किया, एक हज़ार, एक हज़ार। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या लिखना है, चालान संख्या वही वन ज़ीरो सेवन जो यहाँ पे मिला हुआ था, ये यही जो आपको बैंक वाला ठप्पा मारने के बाद लिखने के बाद देगा, यही नंबर आपको वापस आके यहाँ पे लिख देना है। और जैसे ही लिख देंगे, मान लीजिए वन ज़ीरो सेवन लिखे, उसके बाद क्या करना है, किस तारीख को जमा की वो डेट लिखना है। फिर जिस बैंक में, किसी बैंक में जमा कर सकते हैं तो जिस भी बैंक में आपका जमा हो गया हो उसी बैंक का यहाँ पे नाम लिख देना है। उसके बाद चालान का स्कैन कॉपी, यही जो आपका challan form था इसी को फ़ोटो खींच के स्कैन करके यहाँ पे अपलोड मार देना है। और जैसे ही अपलोड मार देंगे और फिर अपलोड मार दिए, ठीक, तो यहाँ पे जैसे ही आप सेव Scrutiny form करेंगे तो आपको कुछ ऐसा मिल जाएगा। दिखाते हैं कैसा मिल जाएगा, कुछ इस टाइप का आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपका class roll number, application number मिल जाएगा। फिर यहाँ से आवेदन को आप डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के लिए क्लिक करेंगे तो आपका कुछ एक एक्स्ट्रा पेज डाउनलोड हो जाएगा। वो पेज कैसा दिखेगा वो भी दिखाते हैं। वो कुछ इस टाइप से आपका दिखेगा। और अभी तक आपने challan form जमा किया है, challan form आप जमा कर चुके हैं, आपको चालान नंबर मिल चुका है, उससे आप फॉर्म भर चुके हैं वहाँ पे और एप्लीकेशन फॉर्म अपना सेव कर चुके हैं वेबसाइट पे जाके। अब फिर वहाँ पे जैसे ही सेव करेंगे, डेट वेट डालेंगे, बैंक का नाम, चालान नंबर, तो आपको कुछ ऐसा पेज आपको मिल जाएगा। ये तो प्रिंटेड है लेकिन आपको पीडीएफ फॉर्मेट मिलेगा। इस तरह का कुछ पेज आपका रहेगा और इस पेज में क्या लिखा रहेगा, इसी तरह नाम वाम कुछ लिखा रहेगा। ये हमने स्पेशली बैंक से चुरा के लाए हैं, वहाँ फ़ोटो वोटो खींच के, तभी हिल गई है थोड़ी सी फ़ोटो। तो यहाँ पे आपका लिखा रहेगा किस किस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया है। उसके बाद यहाँ पे आपका शुल्क जमा कब जमा किए, चालान संख्या जो भी आपने डाली होगी पूरा आ जाएगा। और फिर आपको यहाँ पे एक एड्रेस मिलेगा और आपको करना क्या है, वो आपका challan form आप जाएंगे जब वहाँ पे प्रिंट मतलब बैंक में, तो वो आपको कहेगा कि तीन लेके आना है, यानी तीन बार फ़ोटो कॉपी करा के तीनों में ठप्पा करके तीनों भर के लेके जाना है। तीन ले जाएंगे, वहाँ से आपको एक मिलेगा और एक मिलेगा, वो आपको एक मिल गया। उसके बाद ये जो आपने पूरा एप्लीकेशन फॉर्म सेव करने के बाद इस टाइप का जो आपको फॉर्म मिल जाएगा, इसको आपको प्रिंट करा लेना है। दोनों को प्रिंट करा लिए, दोनों को एक साथ एक लिफाफे में भरना है। लिफाफे में भरने के बाद क्या करना है, उसको कहाँ भेजना है ये बात देखनी है। तो उसको लिफाफे पे लिखना है, या तो आप सीधे माध्यमिक शिक्षा परिषद वाला लिफाफा ले लीजिए, या दूसरा ऑप्शन है कोई भी नॉर्मल लिफाफा लेके उस पर लिख दीजिए टू बोर्ड ऑफ, ये जो भी लिखा हुआ है, और यहाँ पे वन रहेगा क्योंकि बैंक वाले ने काट के वन कर दिया था, पोस्ट ऑफिस वाले ने। तो यहाँ पे आप टू कहाँ भेजना है वो एड्रेस लिख देंगे। उसके बाद चले जाएंगे पोस्ट ऑफिस, वहाँ पे जाएंगे जमा करने, उसको जमा करेंगे और उससे कहेंगे कि भाई साहब तुम जो है क्या करना देंगे, और उसमें आप अपना भी एड्रेस लिख दीजिएगा, टू लिखेंगे जहाँ भेजना है, और फ्रॉम जैसा कि आपके वो प्रिंटेड पेपर पे आपको लिखा हुआ एड्रेस मिल जाएगा कहाँ भेजना है, फिर अपना भी लिख दीजिएगा, और रोल नंबर और नाम, और ऊपर हेडिंग डाल के scrutiny एप्लीकेशन Scrutiny form. फिर जैसे आप पोस्ट ऑफिस जाएंगे, वहाँ पे जाके आपको कहना है कि भाई साहब मुझे ये यहाँ मतलब इसको रजिस्टर डाक करना है, रजिस्ट्री करना है, क्योंकि UP Board ने कहा है कि जो है हमें रजिस्ट्री चाहिए, स्पीड पोस्ट नहीं चाहिए। तो आप वहाँ जाके बोलेंगे कि रजिस्ट्री करना, रजिस्ट्री कर देगा। उसके बाद आपको एक पुर्ची मिल जाएगी और बस वहाँ पे आपका काम ख़त्म हो जाता है। उसके बाद आगे काम UP Board वाला संभाल लेगा। उसके बाद जो है क्या होगा वो रिज़ल्ट आने के बाद मालूम चलेगा, इसका भी एक महीने बाद रिज़ल्ट आ जाएगा। तो ऐसे कुछ आपको फॉर्म भरना था, पोस्ट ऑफिस में पोस्ट कर देंगे, उसके बाद आपका आपका काम ख़त्म है। उसका जितना मन करेगा पोस्ट ऑफिस वाला पैसा लेगा और बाकी एक्स्ट्रा कुछ चार्ज वार्ज नहीं है। आपको बैंक वाले बस झिला सकते हैं, बाकी कुछ दिक्कत तो होनी नहीं चाहिए जितना मैंने बताया है। I hope आपको सब कुछ क्लियर हो गया हो। अगर अभी भी मुझसे कोई बात छूट गई हो, आपको ऐसा लग रहा हो तो कमेंट करके बताइए, मैं वो कमेंट करके फिर से बता दूंगा। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट हो बैंक से रिलेटेड, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो कमेंट करके पूछ लीजिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए और क्या, और खुश रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।